दो राज्यों के अंदर है, अभी दस साल पुरानी पार्टी है, हमारी पार्टी को कुचलने में, खतम करने में, प्रधान मंत्री जी ने कोई कसर नी छोड़ी, एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज़ दिये, एक साथ, अर्विन केजरीवाल, मनीज सिसोधिया, संजे सिंग, सतिंदर जेन, बड़ी बड़ी पार्टी के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं, पार्टी खतम हो जाती है, आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज़ दिये, उन्होंने सोचा कि पार्टी खतम हो जाएगी, लेकिन ये पार्टी नहीं है, ये एक सोच है, जितना ये खतम करना चाते हैं, उतना ये बढ़ती जाती है, ये क्रश करना चाते हैं, प्रधान मंत प्रिजी आम आदमी पार्टी को, जो लोग मोदी जी से मिलने जाते हैं, वो कहीं लोग हमें भी जानते हैं, वो बाहर आके हमें बताते हैं कि आपके बारे में सबसे पहले मोदी जी से जो भी मिलने जाता है, सबसे पहले वो केजरीवाल की और आम आदमी पार्टी की 10 से 15 मिन अधबात करते हैं उनको कहते हैं कि आने वाले समय के अंदर आम आदमी पार्टी ही देश को भविश्य देने वाली है वो खुद भी मांते हैं इसलिए वो चाहते हैं कि आज ही आम आदमी पार्टी को बढ़ने से रोका जाए इनको कुचल दिया जाए ये ताना शाही है अगर उनको लगता है कि आम आद्मी पार्टी आने वाले समय में बीजेपी को चैलेंज देने वाली है आप अच्छे काम करो आप देश को भविश्य दो आज आपकी सरकार एक इंदर के अंदर आप देश के लिए काम करोगे आम आदमी पार्टी को कोई पूछेगा ही नहीं लेकिन आप कुछ काम नहीं करो और आम आदमी पार्टी को कुचल दो ये जनतंत्र नहीं है ये इस देश की जनता पसंद नहीं करो इन्होंने आम आदमी पार्टी को गुचलने में कोई कसर नी छोड़ी छोटे से लोग है हम लोग छोटी सी पार्टी है 75 साल के अंदर इस कदर किसी पार्टी को और कि उसके नेताओं को प्रताडित नहीं किया गया जिस तरह से प्रधान मंत्री मोधी जी ने आम आदमी पार्टी को प्रताडित करने की कोशिश किया मेरे को इन्होंने जेल भेज दिया प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और डक्यतों को उन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया जिन लोगों को दस दिन पहले मौधी जी कहते थे सतर हजार करोड का इसने घोटाला कर दिया थोड़े दिन के बाद उसी आदमी को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी को डिफ्टी सीम बना देते हैं किसी को मंतरी बना देते हैं और उनके सारे एडी और सीबिया के मामले खतम कर देते हैं और कहते हैं मैं भरष्टाचार से लड़ रहा हूँ मैं मोदी जी को कहना चाता हूँ भरष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरी वाल से सीखो प्रधान मंत्री जी भरष्टाचार के खिनाफ लड़ाई केजरी वाल ने लड़ी है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी हमारे एक मंत्री का एक और्डियो मेरे पास किसी ने वाक्सेप कर दिया उस और्डियो में मेरा मंत्री किसी दुकान वाले से पांच लाक रुपे मांग रहा था किसी मीडिया वाले को नहीं पता था विपक्ष को नहीं पता था आप लोगों को याद होगा मैंने अपने खुद मंतरी को Сीबियाई के हवाले कर दिया जेल बेज दिया था अपने मंतरी को ये होती है भृष्टाचार के खिलाफ लड़ाई पंजाब के अंदर मेरा एक मंतरी मेरा एक मंतरी भृष्टाचार में मिरे को पता चला कि वो पैसे मांग रा है अपनी पार्टी में शामिल कर लो और केजरी वाल को जेल भेजदोर कहो मैं ब्रश्टाचार के खिलाफ लड़ रहा हूं तो आप ब्रश्टाचार के खिलाफ नहीं लड़ रहे परधानमंत्री जी आप देश वासियों को बेवकुफ मत समझो देश बच्चे बच्चे के जुबान के उपर हो रहा है कि सारे चोर चको को अपनी पार्टी में शामिल करके और एडी और सीबिया के सारे केस उनके रफा दफा कर देते केजरी वाल को क्यों गिरफतार किया केजरीवाल को गिरफ़तार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरीवाल को गिरफ़तार कर सकता हूँ तो किसी को भी गिरफ़तार कर सकता हूँ किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफ्तार कर सकता हूँ एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किवा हुआ प्रधान मंत्री जिने बहुत ही खतरना देश वासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूँ समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर देश के सारे नेताओं को खतम करना चाहते हैं मोदी जी और इसको दोस्त करके उपर इस मिशन को चला रहे हैं जितने विपक्ष के नेता हैं उनको जेल भेजेंगे और जितने बीजेपी के नेता हैं उनको सबको निपता देंगे उनकी राजनीती खतम करते जाएंगे उनको सबको निपताते जाएंगे विपक्ष के अंदर आज इनोंने मनीज सिसोदिया को जेल बेज दिया संजा सिंग को जेल बेज दिया, सतिंदर जैन को जेल बेज दिया, केजरिवाल को जेल बेज दिया, हिमन सोरेन को जेल बेज दिया, ममता दीदी के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया, स्टेलिन के कई मंत्रियों को जेल बेज दिया, कैरला के सीम के पीछे पड़े हैं, अगर अगर यह चुनाब जीत गए, मेर से लिखवा लो एफिडेविट के ऊपर, थोड़े जिनके बाद मम्ता दीदी जेल में होगी, तेजश्वी यादव जेल में होगा, स्टेलिन साप जेल के अंदर होगा, पिनराई विजियन जेल के अंदर होगे, उद्धव ठाकरे जेल के अ मित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरजेश का चुनाव जीच के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी नी बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजे की राजनीती खतम कर दी इन्होंने खत्तर साथ की राजनी कि खतम कर दी अब अगला किसका नंबर है योगी अदित्यनाद अगर ये चिनाफ जीत गए मेरसे लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बदल लेंगे ये लोग योगी अदित्यनाद की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे ये यही ताना शाही है दोस्तो वन नेशन औन लीडर ये चाते हैं एक इताना शाह इस देश के अंदर बचे गा एक एताना शाह इस देश के अंदर बचे गा हमारा देश बहुत महान है 4,000-5,000 साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले 4,000 साल में कई मौक्ह आए जब इस देश के ऊपर तानाशाहों ने कपजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन तानाशाहों का तख़्ता उखाड़ के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जंता ने उसका तक्षता उखाड के फेंक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जंतंतर खतम करना चाता है आज एक ताना शाह इस देश से लोग शाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन्मन धंसे लड़ रहा हूँ संगर्श कर रहा हूँ उस ताना शाह के खिलाव 140 करोड लोगों का साथ चाहता हूँ मैं मेरे अकेने क्या करने से नहीं होगा 140 आज में आप लोगों से भीक मांगने के नहीं हो 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीक मांगने के नहीं हो मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरा भारत बहुत महाँ है इस ताना शाही से बचा लो मेरे देश को मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ उन्होंने किस दिन दिये हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे कान करूँगा पुरे देश भर में घूमूँगा इस ताना शाहि को रोकने के लिए दोस्तो जितनी मेरे अंदर टाकत है मेरे सबकुछ कुरुबाने देश के लिए मेरे तन मन धन सबकुछ कुरुबाने मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कत्रा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कत्रा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को बचाने के लिए मैं पूरे देश में जाओंगा दोस्ते अब एक बहुत महत्व कौन बात करने जा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना ये लोग इंडिया गठवंदन से पूछते हैं आपका प्रधान मंतरी कौन होगा मैं बीजेपी से पूछता हूँ आपका प्रधान मंतरी कौन होगा आप लोग सोच रहे होंगे केजरी वाल क्या बात कर रहा है मोदी जी होंगे नहीं मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को 75 साल के हो रहे हैं बीजेपी के अंदर मोदी जी ने 2014 में मोदी जी खुद ने रूल बनाया था कि बीजेपी के अंदर जो भी 75 साल का होगा उसको रिटायर कर दिया जाएगा तब इसे पहले आडवानी जी को रिटायर किया गया उसके प्याद मोदी महरोर जोशी जी को रिटायर किया गया फिर सुमित्रा महाजन को रिटायर किया गया फिर यश्वन सिना को रिटायर किया गया अब मोदी जी अगले साल 17 सितंबर को रिटायर होने वाले हैं तो मैं बीजेपी से पूछना जाता हूँ आपका प्रधान मंत्री का दावेदार कौन है दोस्तों अगले साल 17 सितंबर तक अगर इनकी सरकार बनी तो उस पे भी आऊंगा मैं अगर इनकी सरकार बनी तो पहले अगले दो महीने में योगी जी को निप्टाएंगे ये और उसके बाद मोदी जी के सबसे खास अमित शा को ये प्रधान मंत्री बनाएंगे तो मैं लोगों को देश के लोगों को आगा करना चाहता हूँ मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे है मोदी जी अमिच्छा को प्रधानमंत्री बनाने के लिए वोर्ट मांग रहे हैं मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी से अर अमिच्छा जी से ये मोदी की कारंटी पूरी कौन करेगा क्या मिच्छा मोदी की कारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आउंगा उसके उपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब BJP का वोट देने जाएं वो ये सोचके जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नी दे रहें आप हम इच्छा के नाम पर वोल दे रहें अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझी के कहीं है वहाँ बैठके यही सोच रह था पचास दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले वे बीस घंटे हो गए रात भर मैं जनता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंभी आई थी पिछले बीस घंटे में मैंने जो बातचीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की सेफलोजिस्ट से बात की जनता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आखलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बन रही मोधी सरकार नहीं बन रही दोस्तों अगर मैं गलत हूं तो मेरे को बताना हर्याना में इनकी सीट कम हो रही है राज़त्सान में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है दिल्ली में कम हो रही है बिहार में कम हो रही है महराश्ट्र में कम हो रही है करनाटक में कम हो रही है बंगाल में कम हो रही है जारखंड में कम हो रही है बढ़क आ रही है U Ou Atik Jaka, बढ़क ना सब लगा क Passion बढ़क आ रही है बढ़क एक भी जगह हैं इनकी सीटे नहीं बढ़ रही है मेला अपना मान्ने और सट्ट्थ 151 एम जाफ चल रहा के इनकी 220 आ की बीच में स्येट आ रही है उससे ज्याद़ा सीट नहीं हा रही है कि मोधी सरकार नहीं बन रही है केंद्र में इंडिया गठवन्दन की सरकार बन रही है आम आदमी पार्टी उस सरकार का हिस्सा होगी दिल्ली को पूर्ण रज्य दिलाएंगे दिल्ली का एलजी लोगों का एलजी होगा दिल्ली का एलजी दिल्ली वालों का एलजी होगा गुजरात से आये हुआ अभी दिल्ली के लोगों का एलजी होगा दिल्ली के लोगों का विकास होगा एक और पॉइंट है जब मैं जेल के अंदर था तो कुछ लोगों ने ये मुद्दा उठाया केजविवाल सी एम पद से इस्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजविवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं अब मंतरी मुख्य मंतरी परदान मंतरी ये सब बनने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़ के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर काम किया है सुन्दर नगरी और नंदर नगरी की जुगियों के अंदर इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़ के जब मेरे को दिल्ली की जनता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के उपर 49 दिन के अंदर CM पद से इस्टीफा दे दिया था एक चपरासी की नौकरी कोई नहीं छोड़ता CM बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप CM की कुर्सी को लात मार दी थी 49 दिन के अंदर मेरे लिए CM पद इंपोर्टन नहीं है आज मैंने CM पद से इस्टीफा क्यों नहीं दिया जेहल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे इतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोर्ट एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के प colony जूटा केस अब उनको पता है वहीं हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उने पता है अगरे 20 साल तक दिल्ली में आम आदमी पार्टी को कोई नहीं अरा सकता तो उन्होंने एक शडैंतर रचा राज्यनेतिक शडैंतर रचा केजरिवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजरिवाल को स्टीफा देना पड़ेगा केजरिवाल की सरकार गिर जाएगी उन्होंने ये शडियंतर रचा मैंने का मैं भी स्टीफा नहीं लूँगा तू मगर तुम अगर जनतंतर को जेल में कैद करोगे तो जनतंतर जेल से चला के दिखाएंगे दोब्स करकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कदाई स्टीफा तुम्हारे ट्रैप में फसने वाले नहीं हैं यह अगर हेमन सुरेन साब को भी स्टीफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए थी अगर हमने स्टीफा दे दिया यह तो बड़ा अच्छा इनके लिए जिस राज्य के अंदर यह चुनाव हार . आज मैं अगर दिली की जेल के अंदर रहके दिली की जेल से स्टीफा नहीं दे रहा वो इस तानाशाही के खिलाफ संधर्श कर रहा हूं इसको समझ लेना है केज रिवाल डेना किसी पद का लाल चनी है액 है 200 सीम की कुरसी देश के नाम कुरबान है थे मुझे पता चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावू क्यों खास कर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोही कई उने बहुत मन्यते मांगी मैं सब का बहुत बहुत शुक्रिया दा करना चाहता हूं जिन लोगों ने अपनी दुआएं करोड़ों करोड़ों लोगों ने अपनी दुआएं भेजी है पूरी दुनिया भर से करोड़ों लोगों ने दुआएं भेजी उन्हीं के आशिरवात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ आप लोग सब लोग सुखी रहें देश खूब तरक्टी करें फले फूले आप सब लोग खूब खुश रहें ऐसी मेरी प्रबू से इच्छा है भारे अप मता की रास्ट गान के लिए